Hello everyone, class seven book honeycomb poem the rebel के बारे में हम पढ़ेंगे। देखिए ये पोएम किस पे बेस्ड है? रीबेल वर्ड पे बेस्ड है। ये पूरा जो पोएम है इस रीबेल वर्ड को डिफाइन करता है, तो इसको हम अच्छे से समझते हैं। Do you know anyone who always disagree with you और your friends और like to do the opposite of what everyone thinks they should do? मतलब क्या कि क्या आप ऐसे व्यक्ति को जानते हैं जो आपसे या फिर आपके दोस्तों से हमेशा असहमत होता है, या फिर आप जैसा सोचते हैं या फिर आपका जैसे दोस्त पसंद करते हैं वो ठीक उसके विपरीत करता है। हो सकता है कि आपके फ्रेंड सर्कल में कोई ऐसा हो। Think of a word to describe such a person. Discuss with your partner some of the things such a person generally does. क्या कह रहा है कि इस चीज़ के, इससे संबंधित क्या करना है, आपको अपने फ्रेंड से चर्चा करना है कि क्या ऐसा कोई आमतौर पर है जो ऐसा काम करता है। Now read the poem. अब हम पोएम को पढ़ते हैं और समझते हैं। When everybody has short hair the rebel lets his hair grow. मतलब क्या कि जब सभी के बाल छोटे होते हैं तो रीबेल क्या करता है, वह अपने बाल को ग्रो होने देता है, यानी कि वो लंबे लंबे बाल रखना पसंद करता है उस time. When everybody has long hair, जब सभी के बाल लंबे लंबे होते हैं तो क्या करता है rebel, rebel cuts his hair short, तो रीबेल अपने हेयर्स को कट करके छोटा रखता है। When everybody talk during the lesson the rebel doesn't say a word. जब सभी कोई लेसन के दौरान, पाठ के दौरान क्या होता है, जब सभी कोई आपस में बातचीत करते हैं या फिर उससे संबंधित बातचीत करते हैं तो रीबेल क्या होता है, शांत रहता है, एक भी वर्ड नहीं बोलता है। When nobody talk during the lesson, और जब कोई भी लेसन के दौरान, पाठ के दौरान जब आपस में बातचीत नहीं करता है, the rebel creates a disturbance, तो रीबेल क्या करता है, डिस्टर्बेंस क्रिएट करता है। When everybody wears a uniform, जब सभी लोग क्या करते हैं, यूनिफॉर्म पहन कर आते हैं, the rebel dresses in fantastic cloth, तो रीबेल क्या करता है, उस समय एक बहुत ही फैंटास्टिक सा क्लोथ, उस समय ड्रेस नहीं पहनता, वो क्या पहनता है, फैंटास्टिक सा क्लोथ्स पहन के आता है। When everybody wear fantastic clothes the rebel dresses soberly, मतलब सभी कोई बहुत ही फैंटास्टिक क्लोथ्स या फिर रंग बिरंगे अच्छे अच्छे कपड़े पहन कर आता है तो रीबेल क्या करता है, एकदम नॉर्मल ड्रेस के साथ वो आता है। In the company of dog lovers the rebel express a preference for cat. Dog lovers का जो कंपनी होता है वहाँ पे रीबेल क्या करता है, एक कैट को यानी कि बिल्ली रखना पसंद करता है, उसे प्रेफरेंस देता है या फिर उसके बारे में कहता है। In the company of cat lovers, जो कैट्स लवर होते हैं वहाँ पे कंपनी होता है कैट्स लवर का, तो वहाँ पे क्या करता है rebel, the rebel put in a good words for dog, तो उस समय वो डॉग की तारीफ करता है, उसे डॉग, वो डॉग के बारे में अच्छा कुछ कहना पसंद करता है। When everybody is praising the sun the rebel remarks on the need for rain.
मतलब क्या कि जब हर कोई सूर्य की स्तुति कर रहा होता है या फिर उसके लिए प्रेयर कर रहा होता है सूर्य के लिए कि सूर्य निकले, the rebel remark on the need for rain, मतलब तो जो रिबेल होता है वो वर्षा की आवश्यकता पर टिप्पणी करता है। रिमार्क मतलब टिप्पणी करना, समझ में आ रहा है। When everybody is greeting the rain, यानी कि जब सब कोई रेन चाहता है, वर्षा चाहता है, the rebel regrets the absence of sun, तो उस समय रिबेल को क्या होता है, वो सन की एब्सेंस को लेकर क्या करता है, रिग्रेट्स करता है। When everybody go to the meeting the rebel stay at home and read a book. जब सभी कोई कहीं भी सभा में या फिर मीटिंग में ज्वाइन करते हैं, लोग मीटिंग में जाते हैं, तो रिबेल क्या होता है, घर पे रहता है और किताब पढ़ना पसंद करता है। समझ में आ रहा है, यानी कि वो हर चीज़ रिबेल क्या करता है, अपोजिट करता है। When everybody stay at home and read a book, जब सभी कोई घर रहकर एक बुक रीड करना पसंद करता है, the rebel go to the meeting, तो रिबेल उस समय क्या करता है, मीटिंग में जाना पसंद करता है। When everybody say yes please, the rebel say no thank you. उस समय रिबेल क्या बोलता है, जब सबको येस प्लीज बोलता है तो उस समय रिबेल क्या बोलता है, no thank you. When everybody say no thank you, the rebel say yes please. जब सभी लोग बोलते हैं कि नो थैंक यू, तब रिबेल क्या बोलता है, yes please. It is very good that we have rebels. यह अच्छी बात है कि हमारे अंदर भी क्या है, रिबेल्स है। कई बार आपको भी रिबेल वाली फीलिंग महसूस होता होगा। You may not find it is very good to be one. कई बार आप इसे क्या करते हैं, अच्छा नहीं पाते हैं, या फिर कई बार ये आपको अच्छा नहीं लगता है, बहुत अच्छा नहीं लगता है। इस पोएम के जो राइटर हैं वो कौन है, डीजे इनराइट है। तो इसी के साथ ये पोएम समाप्त होता है। Thanks to all dear friends, like, subscribe and share.